Hello everybody, welcome to my channel, it's me tarot 313। So guys, कैसे हैं आप सब लोग? आज हम देखने वाले हैं नो कॉन्टैक्ट आपके पार्टनर्स की क्या करंट फीलिंग्स हैं आपको लेकर, जिनके साथ आपका नो कॉन्टैक्ट है, ब्रेकअप हो चुका है, सेपरेशन चल रहा है, क्या है उनकी फीलिंग्स करंटली आप लोगों के लिए। It's a collective energy, so जितना रेजोनेट होगा उतना रखिएगा, बाकी को जाने दीजिएगा। जो लोग चैनल पे न्यू हैं, don't forget to subscribe, like and share and press all the notification bell. Personal readings की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, आप मेरे ईमेल पे कांटेक्ट करके डिटेल्स ले सकते हैं या फिर मेरे इंस्टा पे कांटेक्ट करके। सो, मुझे Instagram पे भी ज़रूर फॉलो करिए। सो, अपने पर्सन पे फोकस करिए गाइस। देखते हैं क्या है करंट फीलिंग्स जिनके साथ अभी आपका नो कॉन्टैक्ट है, सेपरेशन चल रहा है, ब्लॉक सिचुएशन चल रहा है। ये पर्सन आपके कोई हस्बैंड वाइफ भी हो सकते हैं जिनके साथ आपका सेपरेशन चल रहा है, या फिर कोई एक्स, कोई लवर। सो लेट्स सी, देखते हैं क्या है उनकी करंट फीलिंग्स आपको लेकर इस टाइम करंटली क्या फीलिंग्स हैं। वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। First we have 37, it's a fruition, harvest moon. 37 इस पर्सन की एज हो सकती है। नंबर 10, नंबर 1 काफ़ी इंपॉर्टेंट दिख रहा है। कुछ लोगों की तरफ से इस पर्सन का स्टार साइन लिब्रा टोरस हो सकता है। Then we have 38, number 11 important दिख रहा है। We have abundance, yes, Libra Taurus की एनर्जी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रही है। एंड विर्गो एंड कैप्रिकॉन की एनर्जी भी मुझे काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रही है वैसे यहाँ पे। यस, नंबर 2 भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है कुछ लोगों के लिए। ये पर्सन के पास हो सकता है काफ़ी ज़्यादा कैट्स हो सकती हैं एंड अदरवाइज मे बी ये पर्सन एनिमल लवर हो सकते हैं, या फिर हो सकता है इनके पास काफ़ी ज़्यादा कैट्स हो सकते हैं या फिर एनिमल्स हो सकते हैं। हम्म, let's see more. We have number 11, 11 11 number कुछ लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 22 एज, डेट ऑफ बर्थ हो सकती है, अदरवाइज डबल मास्टर 2 नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वी हैव फेयर। इस टाइम आपके पर्सन गाइस ऐसा लग रहा है जैसे ये इस कनेक्शन में ग्रोथ तो चाहते हैं आपके साथ विद द अबंडेंस, कि आपके इस कनेक्शन में आगे कोई ग्रोथ आए, आपके कनेक्शन में आगे कोई चीज़ें जो हैं वो फॉरवर्ड हों, लेकिन मुझे लग रहा है ये डरते हैं। शायद इनको अपने कंफर्ट जोन लेवल से या तो बाहर आना है, या फिर कुछ लोगों की तरफ से ऐसे लग रहा है जैसे ये इंसान बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे हैं आप लोगों को लेकर, जिसकी वजह से ओवर थिंकिंग की वजह से जो चीज़ें नहीं भी होती हैं उनको भी ये पर्सन क्रिएट कर लेते हैं। बिकॉज आप जब ओवर थिंक करोगे ना, कोई चीज़ ऐसी है भी नहीं है तो वो भी आप उसको अपने माइंड में कहीं ना कहीं क्रिएट कर लोगे, ठीक है। सो ऐसा लग रहा है जैसे ये इंसान इस टाइम अभी किसी डर में है या किसी चीज़ का इनको खौफ है। आई फील लाइक ये पर्सन काफ़ी नेगेटिविटी में हो सकते हैं या फिर इनकी लाइफ में कुछ नेगेटिविटी ऐसी चल रही है जिसकी वजह से ये पर्सन डरते हैं आप लोगों की तरफ आने से।
ये एनर्जी मुझे दिख रही है जबकि ये चाहते हैं ग्रोथ आपके साथ करना, लेकिन इनको समझ नहीं आ रही कि ये अबंडेंस, ये इन सब चीज़ों में बेटरमेंट आएगी कैसे। बिकॉज आपका फर्स्ट कार्ड है फ्रूटिशन का। फ्रूटिशन मीन्स कि ये इंसान पॉजिटिविटी चाहते हैं, ग्रोथ चाहते हैं आपके इस कनेक्शन में, आपके साथ सब चीज़ों को बेटर करना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि उनको प्रोस्पेरिटी मिले, अबंडेंस मिले इस कनेक्शन में, लेकिन यहाँ पे डर है इनको, ये डरते हैं। आई थिंक ये पर्सन में या तो लैक ऑफ कॉन्फिडेंस है या फिर ये पर्सन में कुछ एक्शन लेने की इतनी पावर नहीं है जिसकी वजह से ये फेयर की एनर्जी है। Yes, but we have 32, it's a trust energy. लेकिन इनको ट्रस्ट है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा, लेकिन मुझे लग रहा है जैसे इस पर्सन को इधर अगेन यहाँ पे एक जैसे शेल है जिसके अंदर ये पर्सन कैद है। यस, तो मुझे लग रहा है गाइस ये जो भी आपके पर्सन है ना, इनको अपने किसी कंफर्ट जोन लेवल से यहाँ तो बाहर आना है। यस, या फिर ये पर्सन के अंदर अब इतना कॉन्फिडेंस नहीं है। यहाँ पे भी सेम ऐसी एनर्जी ही दिख रही है। सी, ये सेम एनर्जी है, इट्स अ होल बट एक पर्सन इसके अंदर है and it's also same position. तो इनको किसी चीज़ से बाहर निकलना है, इनको ट्रस्ट है कि हो जाएगा। यहाँ पे डक्स हैं तो मे बी ये पर्सन के पास काफ़ी डक्स भी हो सकती हैं, या फिर आई फील लाइक ये पर्सन आपसे कोई ना कोई बात करना चाहते हैं। हम्म, 32 एज, नंबर 5 इंपॉर्टेंट हो सकता है। यस, ये पर्सन कम्युनिकेशन आपसे करना चाहता है। इनको ट्रस्ट है कि ये जिन जो इनको फेयर्स हैं या किसी भी तरह का इनको जो खौफ है ये उस चीज़ पे काबू पा लेंगे, ये ओवरकम कर लेंगे उस सिचुएशन में, बिकॉज इनको आगे ग्रोथ चाहिए। लेकिन यहाँ पे टाइम लगेगा, यहाँ पे चीज़ें काफ़ी टाइम लेती हुई मुझे दिख रही हैं, एकदम से सब कुछ नहीं हो पाएगा क्योंकि यहाँ पे डर है इस पर्सन को। बट I want to clarify कि किस चीज़ का डर है इस पर्सन को, फिर भी क्लैरिफाई कर लेते हैं बिकॉज यहाँ पे there is a lot of dark energy. Communication का डर है शायद इनको, इनकी लाइफ में कुछ नेगेटिविटी है। लेट्स सी किस चीज़ का फेयर है मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स को, किस चीज़ का फेयर है। फेयर के कार्ड को क्लैरिफाई करें। What is this fear, what is this card? We have knight of cups. Yes, इस पर्सन को एक्शन आपकी तरफ लेने का डर है बिकॉज ऐसा लग रहा है जैसे ये आपकी तरफ कोई ना कोई रिलेशनशिप की रोमांटिक कमिटमेंट के लिए एक्शन लेना चाहते हैं, लेकिन ये डरते हैं आपकी तरफ एक्शन लेने से। वी हैव जजमेंट। यस, ये डरते हैं, इनको लगता है शायद आप इस पर्सन को बहुत ज़्यादा जज कर सकते हो। एंड आई फील लाइक कुछ लोगों की तरफ से ये पर्सन जो है अपने कार्मा इस टाइम डील कर रहा है। कार्मिक सिचुएशन इनकी चल रही है जिसकी वजह से इनकी अवेकनिंग हो रही है और इनको डर है आपके साथ जो भी इन्होंने किया है उस वजह से कुछ ना कुछ चीज़ें ये फेस कर रहे हैं, बदले में कुछ ना कुछ ऐसा मिल रहा है यूनिवर्स की तरफ से जिसकी वजह से ये इंसान काफ़ी ज़्यादा एक खौफ में है।
Because literally it's a fire और एक इंसान जैसे जल रहा है, कोई एक डिफ़िकल्ट सिचुएशन चल रही है जहाँ पे वो पर्सन उस चीज़ से रिलीज़ चाहता है, ये रिलीफ चाहता है, रिलीज़ करना चाहता है उस डिफ़िकल्ट सिचुएशन को। जजमेंट की एनर्जी है, कर्मा डील कर रहा है, लेकिन आपकी तरफ आना चाहते हैं। और जो इन्होंने पास्ट में आपके साथ कुछ अच्छा नहीं किया, ये अब आपके साथ सब चीज़ें अच्छा करनी चाहते हैं। एरिस लियो सेगिटेरियस एनर्जी हो सकती है कुछ लोगों की तरफ से। Sagittarius is very strong, Cancer Pisces Scorpio, 20 date of birth हो सकती है, 20 एज हो सकती है। ट्रिपल टू नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंट दिख रहा है मुझे यहाँ पे। यस, लेकिन ये इनको डर है आपकी तरफ आने का, बिकॉज इनको लगता है शायद आप काफ़ी जज कर सकते हो इनको, या फिर आ, मुझे लग रहा है ये रियलाइज़ कर रहे हैं अपनी मिस्टेक जो भी इन्होंने आपके साथ किया, उस वजह से भी ये डरते हैं आपकी तरफ कोई ऑफर लेकर आने के लिए। लेकिन दिस पर्सन हैव ट्रस्ट कि चीज़ें बेटर हो जाएंगी। फ्रूटिशन के इनको इस टाइम जो भी चीज़ें चल रही हैं उस चीज़ का एट द एंड फ्रूट जो है वो एक अच्छा मिलेगा। हम्म We have High Priestess, then we have Nine of Wands. Give up बिल्कुल भी नहीं करना चाहते आपके पार्टनर आपके इस कनेक्शन में। We have Nine of Cups, Cancer Pisces Scorpio, nine nine की एनर्जी काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रही है। Then we have Queen of Cups, it's a Cancer Pisces Scorpio. ये पर्सन देखो गाइस, ये आपको चाहता बहुत है, ठीक है, लेकिन इस time with the Ace of Wands, Aries Leo Sagittarius and we have Tower. Yes, we have Tower and we have Chariot. आपके इस कनेक्शन में डेफिनेटली एंडिंग बहुत बुरी तरीके से हुई है, जिसकी वजह से इनकी लाइफ में भी काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो शैटर्ड हो रही हैं। बैक टू बैक ये पर्सन एक के बाद एक चीज़ों डिफ़िकल्ट देख रहा है। हो सकता है इन्होंने अपनी लाइफ में काफ़ी कुछ खोया भी है, क्योंकि डिस्ट्रक्शन मोड चल रहा है, अवेकनिंग का प्रोसेस भी चल रहा है साथ साथ, जहाँ से ये पर्सन इस चीज़ के ऊपर इनको कॉन्फिडेंस है, कहीं ना कहीं इनको ट्रस्ट है कि चीज़ें ठीक ज़रूर हो जाएंगी। अगर अभी बुरा टाइम चल रहा है इनकी लाइफ में या आपके इस कनेक्शन में, तो आगे चल के चीज़ें डेफिनेटली कोई ना कोई सक्सेस की तरफ ज़रूर जाएंगी, ठीक है, कोई ना कोई चेंज ज़रूर आएगा, एक बेटर चेंज आएगा। बिकॉज अगर अभी इस टाइम कोई ट्विस्टर चल रहा है यूनिवर्स की साइड से, तो आने वाले टाइम में डेफिनेटली सब कुछ अच्छा हो जाएगा। इस चीज़ का इस पर्सन को ट्रस्ट है, बिकॉज ये चाहते हैं कि आपकी तरफ आएँ, इनको इस कनेक्शन में सक्सेस मिले, ये पर्सन को विक्ट्री मिले, ये पर्सन जो है ग्रोथ इस कनेक्शन की करें, ये चाहते हैं इस चीज़ को। कैंसर एरिस काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, पाइसिस स्टार बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, स्कॉर्पियो भी है, Aries Leo Sagittarius is very strong. Yes, ये दो स्टार साइन मुझे बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं, एक फायर साइन और एक वाटर साइन, आप दोनों का कॉम्बिनेशन हो सकता है। बट एनर्जीज पे आपने ज़्यादा फोकस करना है। ये गिव अप बिल्कुल भी नहीं करना चाहते इस कनेक्शन में, बट ऐसे लग रहा है जैसे आप लोग इस पर्सन को साइलेंट ट्रीटमेंट दे रहे हो, आप टोटली खामोश हो चुके हो इनको लेकर, लेकिन ये आप जो इनको लव करते थे, जो केयर देते थे, ये उस चीज़ को लेकर काफ़ी ज़्यादा जो है ना मिस करते हैं उस सब सिचुएशन को। यस एंड ये चाहते हैं कि इनकी विश पूरी हो, इनका ड्रीम पूरा हो, आपके साथ किसी तरह से दोबारा से कोई कनेक्शन बन जाए, क्योंकि इनको अपनी लाइफ में जो सेटिस्फैक्शन नहीं है, ये पर्सन उस उस चीज़ को उनको लगता है कि आप ही सेटिस्फाई कर सकते हो, आप इस पर्सन को खुश कर सकते हो, आप इस पर्सन का एक ड्रीम कम ट्रू हो, ये अपने उस ड्रीम को पूरा करना चाहते हैं जो कि इस टाइम इनको काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट लग रहा है पूरा होना, लेकिन दे हैव ट्रस्ट कि आने वाले टाइम में एक न्यू बिगनिंग ज़रूर होगी आपके इस कनेक्शन की, एक नई शुरुआत होगी इनकी लाइफ की। पिछला सब कुछ जो चैप्टर है वो ख़त्म हो जाएगा, क्लोज़ हो जाएगा और एक नया चैप्टर जो है आपके इस कनेक्शन का स्टार्ट होगा। मुझे लग रहा है कुछ लोगों की तरफ से यहाँ तो आपका टेलीपैथी कनेक्शन भी हो रहा है और कुछ लोगों के पार्टनर्स आपके ये हो सकता है आपको ड्रीम्स में बहुत ज़्यादा देख रहे हैं, जिसकी वजह से आपको याद करते हैं और अपने जब ये आपको ड्रीम्स में देखते हैं तो डेफिनेटली इनका आपसे मिलने को दिल चाहता है, तो ये मिलना चाहते हैं आपसे, बेसिकली आपकी तरफ आना चाहते हैं। दे वांट चेंज। हो सकता है ये पर्सन ने काफ़ी बार हिम्मत की है कि आपसे कांटेक्ट करे, आपकी तरफ कोई एक्शन ले, आपसे बात करें ताकि कोई कनेक्शन आगे मूव करे, लेकिन फेयर की वजह से ये पर्सन जो है ना, कोई ना कोई डर इस पर्सन को रोक लेता है आपकी तरफ आने के लिए। यस, क्योंकि यहाँ पे डर मुझे दिख रहा है मेन, जैसे एक इंसान के अंदर लैक ऑफ पावर है, लैक ऑफ कॉन्फिडेंट है, वो चीज़ें इनको कहीं ना कहीं रोक रही हैं। जबकि इनको लगता है कि आप इस पर्सन को बहुत अच्छे से सपोर्ट कर सकते हो, आप इस पर्सन को अंडरस्टैंड कर सकते हो, आपने इस पर्सन को जेन्युइन केयर, जेन्युइन लव दिया, बट इन्होंने जो है उन चीज़ों को खुद जो है वो किसी ना किसी वजह से खो तो दिया है, ख़त्म कर दिया है इस कनेक्शन को, लेकिन अभी ये ठीक करना चाहते हैं। लेकिन यहाँ पे पावर की बहुत ज़्यादा इनको यूज़ करना पड़ेगा या लेकिन इनको अट्रैक्शन है आपसे, लव भी बहुत ज़्यादा है, रोमांटिक फीलिंग्स भी बहुत ज़्यादा दिख रही हैं और वो चाहते हैं कि इनकी लाइफ में जो भी इस टाइम फेयर्स हैं या जो भी कोई क्लाउडी एनर्जी है, लाइफ में चीज़ें ब्लरी हैं, वो आने वाले टाइम में क्लियर हो जाएं। यस, बिकॉज इनको लगता है कि आप इनकी ज़िंदगी में वो खुशियाँ वापस लेकर आ सकते हो जो इस टाइम इनकी लाइफ में इनको नहीं नज़र आ रही। Yes, let's see more. We have make the effort. ये एफर्ट करना चाहते हैं गाइस, क्योंकि इनको पता है कि अगर इनको एफर्ट करनी है तभी आपके साथ जाके कनेक्शन जो है वो आगे बढ़ेगा, अदरवाइज़ यहाँ पे ही सिचुएशन जो है वो अटकी रहेगी। We have worth waiting for. ये वेट कर रहे हैं गाइस और उनको पता है कि जो इस टाइम ये पर्सन वेट कर रहा है, जैसे मैंने ऑलरेडी बताया आपको कि एट द एंड जो है वो उनको पता है कि जो इस टाइम चीज़ें डिफ़िकल्ट चल रही हैं वो आगे जाके उस चीज़ का फ्रूट ज़रूर मिलेगा। ठीक है, तो डिवाइन टाइमिंग डेफिनेटली मुझे लग रहा है इस पर्सन को ट्रस्ट है कि डिवाइन टाइमिंग जो है वो जब आनी है तो उस चीज़ें सारी जो है वो इनकी फेवर में जो है वो वर्क करेंगी।
कुछ लोगों की हो सकता है डिवाइन टाइमिंग आ चुकी है। वी हैव अट्रैक्शन, इनको अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है, रोमांटिकली बहुत ज़्यादा ये पर्सन आपकी तरफ जो है वो अट्रैक्ट हो रहे हैं। आई फील शायद आप अपनी लाइफ पे काफ़ी ज़्यादा फोकस्ड हो, अपने ऊपर फोकस कर रहे हो, that's why. We have forgiving and learning, ये आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं पास्ट में जो भी इन्होंने आपसे किया है, ताकि वो सब चीज़ें रिलीज़ करके आपके और इन कनेक्शन में, इनके कनेक्शन में हीलिंग आए, क्योंकि पास्ट में कुछ ना कुछ आपके दरमियान ऐसा हुआ है जिसको लेकर ये चाहते हैं वो सब चीज़ें जो हैं वो रिलीज़ करके हील किया जाए एक दूसरे को, एंड देन आगे प्रेजेंट जो मोमेंट हो उसको एक अच्छे वे में लव क्रिएट किया जाए। क्योंकि पास्ट में ऐसा लग रहा है जो भी कुछ इन्होंने आपके साथ किया उस वजह से अभी ये लाइफ में विद द टावर काफ़ी ज़्यादा चीज़ों का एक्सपीरियंस सीख रहे हैं, इनको काफ़ी कुछ दिखने को मिल रहा है, दैट्स वाई ये पर्सन आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं ना। We have release your ex, the time has come to clear your energy. Definitely आपकी जो पास्ट की एनर्जी है ये उसको क्लियर करना चाहते हैं, ये आपके एक्स बन के नहीं रहना चाहते। रोमांटिक फीलिंग्स, क्योंकि इनकी फीलिंग्स काफ़ी रोमांटिक हो रही हैं आप लोगों को लेकर, so they really wanna spend some good time with you. We have chemistry, yes we have, there is a strong magnetic attraction here. इनको काफ़ी ज़्यादा आपकी तरफ अट्रैक्शन हो रही है और इनको लगता है कि आपके साथ इनकी केमिस्ट्री भी काफ़ी अच्छी हो सकती है, मतलब एक अच्छा सा रोमांस आपके साथ हो सकता है इनका। या we have give your relationship a chance, ये चाहते हैं कि आप इनको एक दोबारा मौका दो ताकि ये दोबारा से आपके साथ पार्टनरशिप करें, और अभी पार्टनरशिप करेंगे तो डेफिनेटली अच्छे से वर्क करना चाहते हैं आपके साथ इस कनेक्शन में। यस, आपके लिए गाइडेंस देख लेते हैं, आपके लिए गाइडेंस क्या है, व्यूअर्स के लिए क्या गाइडेंस है। We have five of pentacles. आपके लिए गाइडेंस ये है गाइस कि आप लोग इस टाइम, मुझे पता है काफ़ी ज़्यादा आप इग्नोरेंस शायद फील कर रहे हो इस पर्सन की साइड से भी, और आपकी लाइफ में आपको लगता है कि आप अकेले रह गए हो, आपको सब लोग जो हैं वो लेफ़्ट आउट सा फील करवा रहे हैं, जिसकी वजह से आपको लगता है कि इस टाइम शायद आपका अपना कोई नहीं है, लेकिन आपको ये चीज़ें फील नहीं करनी, ठीक है। आप बिल्कुल भी ऐसा ना समझो, आप ये सम, आपको ये बिलीव होना चाहिए कि यूनिवर्स आपके साथ है, डिवाइन आपके साथ है, तो आपको किसी इंसान की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। बिकॉज मुझे लग रहा है शायद आपको लगता है कि कोई भी इंसान आपका अपना नहीं है या कोई इंसान आपके साथ लॉयल नहीं है। आप जिसके साथ भी लॉयल रहे हो उस इंसान ने हमेशा आपको चीट किया, आपको लेफ़्ट आउट फील करवाया, आपको इग्नोर किया। आपने जिसको जितना चाहा है उतना ही उस इंसान ने आप लोगों को वर्थलेस फील करवाया है। आपने इस एनर्जी से बाहर आना है, अपना ट्रस्ट जो है यूनिवर्स पे रखें, ठीक है, और अपने आप को फाइनेंशियली जो है वो स्ट्रॉन्ग करो। Yes, so this is your reading. I hope this will resonates with you. मुझे कमेंट सेक्शन में फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट रीडिंग में। Till then take care, bye.